हेलो, कैसे हो भाई लोग? मैं हूं रंजीत और इस वीडियो में हम jio के जो नए प्लान्स है उसके बारे में बात करेंगे। अगर आप jio का सिम यूज़ करते होंगे और काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं भाई आजकल, तो आपने तीन साढ़े तीन महीने पहले आप 303 का रिचार्ज किया होगा, लेकिन उसकी जो वैलिडिटी थी यार जुलाई के आसपास थी, अभी एंड हो रही है। और jio ने आज जो जुलाई 11 को थोड़े नए प्लान्स ऑफर किए हैं और जो ये नए प्लान्स है भाई गजब के प्लान्स है, क्योंकि ये हमें डबल डबल ऑफर कर रहे हैं हर चीज़। तो मैं कह सकता हूँ ये डबल धमाका के जैसे है। और जो हमारा जो पहला प्लान था तीन सौ नौ रुपये का प्लान, जो हमें 28 डेज़ की वैलिडिटी देता था, जिसके साथ हमें हर दिन एक जीबी डेटा फ्री मिलता था, ये अब हमें 56 डेज जो डबल है वैलिडिटी देगा। और एक और एक नया प्लान है jio ने अनाउंस किया जो है 399 का प्लान, और इसके साथ हमें वैलिडिटी मिलेगी 84 डेज की। सो 84 डेज तक हर दिन हमें वन जीबी का डेटा मिलेगा। और काफ़ी दूसरे प्लान्स भी jio ने अनाउंस किए भाई, खाली ये पोस्टपेड या प्रीपेड के लिए नहीं भाई, पोस्टपेड के लिए भी है। तो देखते हैं ये क्या प्लान है और उसमें सबसे अच्छा प्लान कौन सा रहेगा आपके लिए। सो भाई लोग, जैसा आप देख सकते हो jio डॉट कॉम पे जाइए और यहाँ जो ऑप्शन रहेगा प्लान्स पे क्लिक कीजिए और ये जो है नए प्लान्स है जो आप देख सकते हैं। और जैसा आप देख सकते हैं ये 309 का जो प्लान है अब हमें 56 डेज वैलिडिटी देगा, जो दुगना है, पहले था 28 डेज। तो ये एक बड़ा ही बड़ा ही अच्छा प्लान है और हमें जो one G B per day data मिलता था वो भी मिलेगा। और दूसरी चीज़ तो है ही है भाई, रिलायंस से आप जितने भी कॉल्स मारोगे jio से फ्री रहेंगे, एस टी डी रहो या लोकल रहो। और ये एक और एक जो दूसरा प्लान है ये भी बड़ा अच्छा लगा मुझे, जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का है और इसकी जो आप देखेंगे वैलिडिटी है वो है हमें 84 डेज़ की वैलिडिटी दे रहा है। सो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, तीन महीने से थोड़ा कम, लेकिन यार तीन सौ निन्यानवे रुपये में काफ़ी अच्छा प्लान है और ये भी हमें वन जी बी डेटा जो है हर दिन देगा। सो ये काफ़ी अच्छा प्लान है और मेरे हिसाब से ये तीन सौ निन्यानवे रुपये का जो प्लान है सबसे किफ़ायती और सबसे अच्छा रहेगा। और दूसरे प्लान्स में भी इंप्रूवमेंट दिया गया है अगर आप ज़्यादा डेटा यूज़ करते हैं। सो ये पाँच सौ नौ का जो प्लान है इसमें हमें दो G B per day data मिलेगा और दूसरे प्लान्स भी यहाँ हैं जैसा आप देख सकते हो। लेकिन एक और एक चीज़ मुझे अच्छी लगी यार, ये सिर्फ प्रीपेड यूज़र्स के लिए अच्छे प्लान्स नहीं, अगर आप पोस्टपेड के यूज़र हैं तो भी ये प्लान्स आपको अप्लीकेबल है। जैसा आप देख सकते हो ये पोस्टपेड के प्लान्स है और इसमें तीन सौ नौ रुपये में आपको दो महीने की वैलिडिटी मिलेगी और जो वन जी बी का डेटा है। और जो तीन सौ निन्यानवे का प्लान है इसमें हमें तीन महीने की वैलिडिटी मिलेगी और नब्बे जी बी का डेटा जो है वन जी बी पर डे। और तो अच्छी बात है कि ना सिर्फ प्रीपेड यूजर्स के लिए अच्छे प्लान्स मिल रहे हैं, अगर आप पोस्टपेड यूज़र हो तो भी आपको अच्छे प्लान्स मिलते हैं। सो भाई लोग बताइए आप कौन से प्लान पे ऑप्ट करेंगे। मेरे पास तो दो jio के सिम्स थे, मैं पहले अपग्रेड नहीं करने वाला था दूसरे सिम को, लेकिन अभी मैं ये जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का प्लान है यार इसमें चले जाऊंगा, क्योंकि तीन सौ निन्यानवे रुपये और करीबन तीन महीने का डेटा मिल रहा है और वन जी बी पर डे, तो काफ़ी अच्छी डील है मेरे हिसाब से। लेकिन आप बताइए भाई लोग आप कौन से प्लान में मूव करोगे और क्या आप रिचार्ज करोगे या नहीं जानना चाहता हूं तो आप यूट्यूब कमेंट्स में बता दीजिए। सो भाई लोग अभी के लिए तो बस इतना ही, लेकिन बताइए क्या आप सोचते हो jio के डबल धमाका प्लान्स के बारे में और क्या आप रिचार्ज करोगे। और भाई लोग अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो। अभी के लिए तो इतना ही, फिर मिलेंगे।